क्या ये तीन तलाग को कॉंग्रेस के लोग समाप्त कर पातें और ये सपना तो सरदेव बाला सहाथ ठाकरेची कभी था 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 ना आखिर चत्रपति सिवाजी महराज का हिंद्वी सुराज तो यही था ना जो आज देखने को मिला है यही तो था कि हमारा अपना सासन होगा भारत का अपना सासन होगा भारत के अरग्य देवों का सम्मान होगा भारत की बेटियों को सुरक्षा प्राप्त होगी भारत की सीमा को भारत को संब्रिती की नई उचाई तक पहुचाने का काम करेंगे यही तो कहा था और उसी भाव के साथ आज मोदी जी काम कर रहे हैं बैनौर भायो मोदी जी के नित्रुत्व में आज भारती जन्ता पार्टी और NDA की हमारी सरकार भारत को दुनिया की एक वर्ड पावर, ग्लोबल पावर की रुपए स्थापित करना चाहती है, वह है विक्सित भारत, विक्सित भारत के लिए, विक्सित महारास्त भी चाहिए, विक्सित महारास्त के लिए, विक्सित नात्पुर भी चाहिए, हर जन्तत को, हर गवों को विक्सित बनाना है, आत्मिन निर्भर बनाना है, और इसके लिए सबसे ससक्त माध्यम कोई बनेगा तो सरकार बनेगी सरकार, नेता भी होना चाहिए, नीती भी होनी चाहिए, और नि भी होनी चाहिए कि आप विपक्स के पास नेता है क्या नेता है ननीती है और ननीत ही है यही इस्तिती है ना और बैनों और भाईयों हमारी सहमती हो सहमती हो सकती है हम लोग सुभोज जी और मैं दोनों लोग सांसर थे 1999 में भी साथ साथ थे वे अलग पार्टी से थे मैं अलग पार्टी से था और इसलिए बैनों और भाईयों में आया हो देश की जो आवाज है राष्ट की आवाज को महाराष्ट की आवाज के साथ जुड़ जाना चाहिए दोनों आवाज एक होनी चाहिए चत्रपती सिवाजी महाराज का तो यही सपना था और सपने को साकार करने के लिए और उसी को प्राप्त करने के लिए आज 2024 एक आवसर फिर से हमारे पास आया है देश की आवाज एकी है फिर एक बार फिर एक बार मोधी सरकार फिर एक बार मोधी सरकार अब की बार 400 पार